नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर। दोस्तों प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के अंतर्गत आज यह हमारा तीसरा ओल्ड पेपर है, जिसमें हम भाग स के मोस्ट इम्पोर्टेंट साठ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों यह पेपर आयोजित हुआ था 15 जुलाई 2018 को फर्स्ट शिफ्ट में। तो वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि अभी तक आपने YouTube channel GK help with JRB को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो स्टार्ट करते हैं, आज का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है, प्राचीन राजस्थान की मूर्तिकला के प्रतीक नाद की शिव प्रतिमा किस जिले से प्राप्त हुई है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, अजमेर से, यानी कि ऑप्शन ए राइट है। नांद की शिव प्रतिमा अजमेर से प्राप्त हुई है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन राजस्थान में निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध धर्म का प्रमुख क्षेत्र रहा है? तो बताइए दोस्तों, बौद्ध धर्म का प्रमुख क्षेत्र रहा है दोस्तों विराट, या जिसे विराट नगर कहते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, सुपासनाय चरित्रम, सुपासनाय चरित्रम क्या है? ऑप्शन आपके सामने है, चित्रित ग्रंथ, शिलालेख, हथियार, रथ। तो दोस्तों सुपासनाय चरित्रम एक चित्रित ग्रंथ है, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। तो दोस्तों ये जो ओल्ड पेपर अपन देख रहे हैं, इससे आपको पता चल जाएगा कि एग्जामिनर द्वारा किस प्रकार पेपर को सेट किया जाता है। ये हमारा तीसरा ओल्ड पेपर है, इससे पहले दो ओल्ड पेपर सॉल्व कर दिए गए हैं। अगर अभी तक आपने वो वाले नहीं देखे हैं तो उनका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कटिबंधु के नाम से निम्नलिखित में से कौन सा राजा प्रसिद्ध था? ध्यान देना दोस्तों, कटिबंधु के नाम से, तो इसका उत्तर हो जाएगा विग्रह राज चतुर्थ, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, हमीर मद मर्दन नामक साहित्यिक कृति के लेखक कौन है? तो दोस्तों ध्यान देना, हमीर मद मर्दन यह एक साहित्यिक कृति है, इसकी रचना की थी जयसिंह ने, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। किसने की थी? जयसिंह ने। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अक्सर एग्जाम में यह पूछा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कालानुक्रम की दृष्टि से सही है? तो दोस्तों इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, जेतर सिंह, तेज सिंह और समर सिंह, यानी कि सी ऑप्शन राइट है। ये मेवाड़ के रावल शासक थे जो कालानुक्रम के अनुसार जेतर सिंह, इसके पश्चात तेज सिंह, तेज सिंह के पश्चात उसका पुत्र समर सिंह आया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ के किस शासक के समय जावर में चांदी की खान से खनन प्रारंभ हुआ? तो दोस्तों चांदी की खान जो जावर में खनन प्रारंभ हुआ था वो हुआ था राणा लाखा के समय। किसके समय? राणा लाखा के समय या लक्ष्य सिंह, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ कुंभा द्वारा रचित नहीं है? महाराणा कुंभा द्वारा कौन सा ग्रंथ इनमें से रचित नहीं है? तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा संगीत स्वपन, यानी कि सी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। बाकी बात करें संगीत राज, संगीत मीमांसा और सूड प्रबंध, इनकी रचना वो महाराणा कुंभा ने की थी। तो आपको याद रखना है संगीत स्वपन यहाँ पर राइट हो जाएगा, यह महाराणा कुंभा द्वारा रचित नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक का संबंध बागड़ से नहीं था? तो दोस्तों बागड़ से संबंध नहीं था कान्हड़ देव का। कान्हड़ देव कहाँ का शासक था? जालोर का, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। बागड़ जो क्षेत्र है दोस्तों साउथ में जो डूंगरपुर और बांसवाड़ा वाला इलाका है वो है। तो ये गोपीनाथ, गंगादास और शोभदास, इन सभी का संबंध किससे है? बागड़ से। लेकिन जो कान्हड़ देव है इनका संबंध है बागड़ से नहीं है, क्योंकि ये पश्चिमी राजस्थान से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, खानवा का प्रसिद्ध युद्ध किस वर्ष लड़ा गया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आपको याद रखना है दोस्तों, खानवा का प्रसिद्ध युद्ध लड़ा गया था पंद्रह ईस्वी में। किनके मध्य? राणा सांगा और बाबर के मध्य। दोस्तों कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि खानवा जो स्थान है वो किस जिले में, तो आपको याद रखना है भरतपुर। भरतपुर के आसपास ये खानवा स्थान है। ये खानवा का युद्ध बाबर और राणा सांगा के मध्य में हुआ था, जिसमें बाबर विजित या विजेता होता है। तो आपको याद रखना है पंद्रह सौ सत्ताईस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप का जन्म किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, 1540, 1535, 1530, 1525। तो दोस्तों महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था 1540 ईस्वी में, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। अगर डेट की बात करें तो 9 मई 1540 को महाराणा प्रताप का जन्म कुंभलगढ़ महल में हुआ था, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें और अपने मित्रों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, माधो सिंह व गोविंद सिंह का संबंध निम्नलिखित में से किस किसान आंदोलन से था? ध्यान देना दोस्तों, माधो सिंह व गोविंद सिंह। कई बार दोस्तों गोविंद सिंह देखते ही सीधा बेंगू किसान आंदोलन से संबंधित कर देते हैं, तो आपको ध्यान रखना है माधो सिंह व गोविंद सिंह है, इनका संबंध था अलवर किसान आंदोलन से, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? दोस्तों ये प्रजामंडल है, यहाँ से आरपीएससी और अधीनस्थ बोर्ड द्वारा जो भी एग्जाम होते हैं क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, तो आपको याद रखना है मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना हुई थी 1938 ईस्वी में, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, चुन्नीलाल व अमृतलाल पायक का संबंध किस प्रजामंडल आंदोलन से मुख्यतः जुड़ा रहा? ध्यान देना, चुन्नीलाल व अमृतलाल पायक का संबंध, इनका संबंध था दोस्तों प्रतापगढ़ प्रजामंडल आंदोलन से। किस आंदोलन से? प्रतापगढ़ प्रजामंडल आंदोलन से, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मत्स्य संघ का उद्घाटन कब हुआ? एकीकरण का जो प्रथम चरण है उसका नाम था मत्स्य संघ और इसका उद्घाटन कब हुआ था? 18 मार्च 1948 को, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। एकीकरण भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यहाँ से भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है मत्स्य संघ का उद्घाटन हुआ था 18 मार्च 1948 ईस्वी को। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, लाठी सीरीज क्या है? ध्यान देना दोस्तों, लाठी सीरीज है भूमिगत जल पट्टी, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आपको याद रखना है लाठी सीरीज भूमिगत जल पट्टी है। अगला क्वेश्चन है, अरावली पर्वत के संबंध में गलत तथ्य की पहचान करें। यानी कि दोस्तों अरावली पर्वत है, इससे संबंधित कौन सा गलत तथ्य है इन चार में से आपको बताना है। देखते हैं, यह विश्व के प्राचीनतम पर्वतों में से एक है। यह सत्य कथन है दोस्तों, क्योंकि अरावली पर्वतमाला है यह विश्व के प्राचीनतम पर्वतों में से एक है। इसकी कुल लंबाई 820 किलोमीटर है। ये गलत तथ्य है दोस्तों। अरावली पर्वतमाला की बात करें दोस्तों तो इसकी कुल लंबाई है वो है छह सौ बानवे किलोमीटर। कितनी लंबाई है? छह सौ बानवे किलोमीटर। इसका अधिकांश विस्तार राजस्थान राज्य में, यह भी सत्य है दोस्तों, क्योंकि छह सौ बानवे किलोमीटर में से 550 किलोमीटर लंबाई है वो राजस्थान में है, यानी कि लगभग 80% लंबाई अरावली पर्वतमाला की राजस्थान में है। और इसकी सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है, यह भी सही कथन है। तो इसकी सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है जो कि सिरोही में स्थित है, यह सही है। तो इसका जो गलत कथन है वो हो जाएगा ऑप्शन बी।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता थार के मरुस्थल से संबंधित नहीं है? थार के मरुस्थल से संबंधित विशेषता कौन सी नहीं है, ये आपको बताना है। यहाँ शुष्क एवं अर्धशुष्क जलवायु है, तो थार के मरुस्थल की जलवायु कैसी है? शुष्क एवं अर्धशुष्क। यहाँ रेतीली मिट्टी पाई जाती है, ये भी सही है क्योंकि थार के मरुस्थल में रेतीली मिट्टी पाई जाती है। और सी ऑप्शन है यहाँ सदाबहार वन पाए जाते हैं, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। ये विशेषता थार के मरुस्थल की नहीं है क्योंकि यहाँ पर सदाबहार वन नहीं पाए जाते, यहाँ बालू के स्तूप पाए जाते हैं, यह भी सही है, तो इसका सी ऑप्शन हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का कौन सा भौगोलिक अंचल मालवा के पठार का विस्तार है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है कि कौन सा भौगोलिक अंचल मालवा के पठार का विस्तार है। तो आपको याद रखना है हाड़ौती का पठार। कौन सा है? हाड़ौती का पठार, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 1730 ईस्वी में राजस्थान के जोधपुर जिले में खेजड़ली आंदोलन किसके लिए हुआ था? तो दोस्तों यहाँ पर ध्यान देना, खेजड़ली या खेजड़ी एक वृक्ष का नाम है, इससे भी आप ध्यान रख सकते हैं। ये आंदोलन हुआ था वन संरक्षण के लिए, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। किसके लिए हुआ था खेजड़ली आंदोलन? वन संरक्षण के लिए। कहाँ पर हुआ था? जोधपुर जिले में। और कब हुआ था? 1730 ईस्वी में। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहाँ से आपको दो या तीन क्वेश्चन तैयार हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीत ऋतु में पश्चिमी राजस्थान में अधिक ठंड पड़ने का प्रमुख कारण क्या है? तो दोस्तों यहाँ पर बात करें तो रेतीला धरातल का होना, यानी कि ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। दोस्तों आपको पता है रेतीला धरातल जो कि बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है और बहुत जल्दी ही गर्म हो जाता है, और शीत ऋतु में इसके कारण यहाँ पर अत्यधिक ठंड पड़ती है। वन क्षेत्र का अधिक होना, पश्चिमी मरुस्थल में वन क्षेत्र बहुत ही कम है क्योंकि यहाँ पर बरसात न के बराबर होती है। बर्फबारी होना, राजस्थान में कहीं पर बर्फबारी होती नहीं है। अधिक वर्षा होना, वर्षा पश्चिमी राजस्थान में बहुत कम होती है, तो इसका रेतीला धरातल होना राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य वन्य जीव एवं जैव विविधता संरक्षण में बाधक है? ध्यान देना दोस्तों, बाधक है। वन्य जीव एवं जैव विविधता संरक्षण में बाधक, ये बताना है आपको। तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, वनोन्मूलन करना, यानी कि ए ऑप्शन राइट है, जो कि वन्य जीव एवं जैव विविधता संरक्षण में बाधक है, वो है वनोन्मूलन करना।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के राज्य पक्षी का दर्जा किसे दिया गया है? इजी क्वेश्चन है, तो आपको याद रखना है राजस्थान का राज्य पक्षी है गोडावन, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में डेयरी विकास हेतु राजस्थान सहकारी डेयरी संघ आरसीडीएफ की स्थापना कब की गई? तो दोस्तों आरसीडीएफ यानी कि राजस्थान सहकारी डेयरी संघ की स्थापना हुई थी 1977 ईस्वी में, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। तो आपको याद रखना है राजस्थान सहकारी डेयरी संघ की स्थापना कब हुई थी? 1970 ईस्वी में। नेक्स्ट है, राजस्थान के निम्नलिखित कृषि तथ्यों पर विचार कर गलत तथ्य की पहचान करें। गलत तथ्य बताना है दोस्तों, इनमें से कौन सा गलत तथ्य है। ऑप्शन ए देखते हैं, कपास का सर्वाधिक उत्पादन गंगानगर एवं हनुमानगढ़ में होता है। एकदम सत्य कथन है दोस्तों, क्योंकि गंगानगर एवं हनुमानगढ़ में सिंचाई की व्यवस्था अच्छी है, इसी कारण यहाँ पर कपास का सर्वाधिक उत्पादन होता है। फिर अब बाजरे के उत्पादन में राजस्थान का देश में प्रथम स्थान है, यह भी सत्य कथन है। बाजरे के उत्पादन में राजस्थान का देश में प्रथम स्थान है। फिर है परंपरागत रूप से राज्य में गेहूं खरीफ की फसल है। यहाँ पर ध्यान देना दोस्तों, गेहूं गेहूं जो फसल है वो है रबी की, सर्दियों में बोई जाती है, तो आपको याद रखना है ये कथन है वो गलत हो जाएगा। फिर है राज्य की कृषि मानसून पर निर्भर करती है, ये भी सत्य कथन है, तो इसका ऑप्शन सी उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नागौर जिले में स्थित गोटन स्थान किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? ध्यान देना दोस्तों, गोटन स्थान है जो कि नागौर जिले में स्थित है, यह सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? सीमेंट उद्योग के लिए, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। यहाँ पर दोस्तों सफेद सीमेंट का कारखाना है। कैसे सीमेंट का? सफेद सीमेंट का कारखाना गोटन नागौर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पश्चिमी राजस्थान में सिंचाई हेतु किस नहर परियोजना का विकास किया गया है? तो यहाँ पर ध्यान देना दोस्तों, चंबल नहर परियोजना है जो कि राजस्थान के दक्षिणी भाग में स्थित है। सोम कमला अंबा नहर परियोजना ये भी दक्षिणी भाग में, और गुड़गाम नहर परियोजना ये है दोस्तों राजस्थान के पूर्वी भाग में। अगर बात करें तो पश्चिमी भाग में वो है इंदिरा गांधी नहर परियोजना, तो इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। राजस्थान में सिंचाई हेतु इंदिरा गांधी नहर परियोजना का विकास पश्चिमी भाग में किया गया है, तो इसका ए ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में सर्वाधिक महिला साक्षरता किस जिले में पाई जाती है? सर्वाधिक महिला साक्षरता है वो किस जिले में पाई जाती है? कोटा में, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। दोस्तों आपसे एक क्वेश्चन है कि राजस्थान में न्यूनतम महिला साक्षरता किस जिले में पाई जाती है? इस क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का कौन सा भौगोलिक अंचल सबसे अधिक ऊंचा है? सबसे अधिक ऊंचा कौन सा भौगोलिक अंचल है? तो इसका उत्तर हो जाएगा अरावली पर्वत, यानी कि इसके ए ऑप्शन राइट है। और दोस्तों अरावली पर्वत है, इसकी जो औसत ऊंचाई है वो है 930 मीटर। ये भी ध्यान रखना, एग्जाम में पूछा गया कि अरावली पर्वतमाला की औसत ऊंचाई कितनी है, तो 930 मीटर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान पर्यटन विकास निगम, राजस्थान टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका जो मुख्यालय स्थित है वो है जयपुर में। कहाँ पर स्थित है? जयपुर में, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। राजस्थान पर्यटन विकास निगम का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? जयपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थिर कीमतों पर वर्ष 2017-18 में राजस्थान का शुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद यानी कि स्टेट जीडीपी कितना है? तो इसका उत्तर है दोस्तों पाँच लाख तिहत्तर हजार छह सौ अट्ठाईस करोड़, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, दिसंबर 2017 में राजस्थान के किस शहर में द्वितीय डिजी फेस्ट आयोजित किया गया था? तो दोस्तों दिसंबर 2017 में राजस्थान के उदयपुर शहर में द्वितीय डिजी फेस्ट आयोजित किया गया था, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, सूरतगढ़ तापीय विद्युत केंद्र थर्मल पावर स्टेशन की कितनी इकाइयां प्रचालन में है? तो दोस्तों जो सूरतगढ़ तापीय विद्युत केंद्र है यहाँ पर कुल छह इकाइयां प्रचालन में है, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। दोस्तों ये सभी के सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और आरपीएससी और अधीनस्थ बोर्ड द्वारा आयोजित प्रतियोगी परीक्षाओं में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने मित्रों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान परमाणु ऊर्जा परियोजना किस वर्ष में परिचालित हुई थी? तो दोस्तों राजस्थान परमाणु ऊर्जा परियोजना 1973 में परिचालित हुई थी, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, राजस्थान में डॉक्टर सविता अंबेडकर अंतर्जातीय विवाह योजना किस वर्ष शुरू हुई थी? ध्यान देना दोस्तों, डॉक्टर सविता अंबेडकर अंतर्जातीय विवाह योजना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है, यह योजना शुरू हुई थी 2006 में, 2006 में, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। डॉक्टर सविता अंबेडकर अंतर्जातीय विवाह योजना 2006 में प्रारंभ हुई थी। अगला क्वेश्चन है, अनुप्रति योजना चार निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो दोस्तों अनुप्रति योजना संबंधित है अनुसूचित जातियों के छात्रों के लिए प्रोत्साहन योजना, जब वे सरकारी चिकित्सा, मेडिकल और अभियांत्रिक इंजीनियरिंग महाविद्यालयों, कॉलेजों में प्रवेश लेते हैं। तो इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। ध्यान देना दोस्तों, अनुप्रति योजना चार अनुसूचित जातियों के छात्रों के लिए प्रोत्साहन योजना है, जिसमें सरकारी चिकित्सा और अभियांत्रिक महाविद्यालयों में प्रवेश लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौवीं से बारहवीं कक्षा की छात्राओं को आपकी बेटी योजना के अंतर्गत प्रदान की जाने वाली आर्थिक सहायता कितनी है? तो दोस्तों ये आर्थिक सहायता है प्रति छात्रा पंद्रह सौ रुपये प्रति वर्ष, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। ये नौवीं से बारहवीं कक्षा की छात्राओं को दी जाती है। इस योजना का नाम क्या है? आपकी बेटी योजना। कितनी सहायता राशि दी जाती है? प्रति छात्रा पंद्रह सौ रुपये प्रति वर्ष। तो आपको ये ध्यान रखना है, इसका ए ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह कौन सी एजेंसी है जिसके साथ राजस्थान राज्य सहकारी बैंक द्वारा सहकार जीवन बीमा सुरक्षा योजना के अंतर्गत बीमे के लिए समझौता किया गया है? तो बताइए दोस्तों, तो वह है एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। कौन सी एजेंसी है? SBI life insurance. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल राजस्थान के महाधिवक्ता की नियुक्ति करता है? तो दोस्तों अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के अंतर्गत राज्यपाल राजस्थान के महाधिवक्ता की नियुक्ति करता है। तो ध्यान रखना दोस्तों, अनुच्छेद एक सौ पैंसठ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में यह पूछा गया है। तो आपको याद रखना है, अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के अंतर्गत राजस्थान राज्यपाल के महाधिवक्ता की नियुक्ति करता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की पहली विधानसभा में कितने सदस्य निर्वाचित हुए थे? तो राजस्थान की जो पहली विधानसभा है उसमें कुल 160 सदस्य निर्वाचित हुए थे, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। और वर्तमान में कितने हैं? 200, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो राजस्थान उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश थे के के वर्मा, कमलकांत वर्मा, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? कमलकांत वर्मा। और राजस्थान उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश कमलकांत वर्मा थे। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान लोक सेवा आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों राजस्थान लोक सेवा आयोग यानी कि आरपीएससी, इसका मुख्यालय है अजमेर में और इसके पहले अध्यक्ष थे एस के घोष, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट हो जाए, एस के घोष। आरपीएससी के पहले अध्यक्ष एस के घोष।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग को वित्तीय स्वायत्तता प्राप्त है? तो इसका ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, अनुच्छेद 33 के अंतर्गत। किसके अंतर्गत है? अनुच्छेद 33 के अंतर्गत राजस्थान राज्य मानवाधिकार को वित्तीय स्वायत्तता प्राप्त है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के पहले लोकायुक्त कौन थे? तो पहले लोकायुक्त थे दोस्तों आईडी दुआ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको ध्यान रखना है दोस्तों। यहाँ पर दो तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं दोस्तों। एक तो आरपीएससी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? एस के घोष। एक सुप्रीम राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? प्रथम मुख्य न्यायाधीश तो कमलकांत वर्मा। और ये क्वेश्चन पूछा गया राजस्थान के पहला लोकायुक्त कौन थे? आईडी दुआ। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राजस्थान राज्य चुनाव आयोग की स्थापना हुई है? तो दोस्तों राजस्थान राज्य चुनाव आयोग की स्थापना है वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243 के के अंतर्गत हुई है। किसके अंतर्गत है? अनुच्छेद 243 के, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, ईगल की पहाड़ी पर निम्नलिखित में से कौन सा किला स्थित है? तो दोस्तों ईगल की पहाड़ी पर जो किला स्थित है वो है जयगढ़, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों एक तरफ है किलों की सूची और दूसरी तरफ है उन किलों में स्थित मंदिर और दरगाहों की सूची, इनका मिलान करना है। तो चलिए करते हैं मिलान। यहाँ पर देखिए अंबर का किला जो कि जयपुर में, अंबर या आमेर का किला, इसमें जो मंदिर है दोस्तों वो है शीला देवी माता का मंदिर, यानी कि पी का हो जाएगा तीन। फिर है तारागढ़ अजमेर। दोस्तों जो तारागढ़ अजमेर है यहाँ पर है दोस्तों दरगाह मीरान साहिब, यानी कि क्यू का हो जाएगा एक। फिर है गागरोन जो कि झालावाड़ में स्थित है, यहाँ पर है दरगाह मीठे साहिब, यानी कि आर का दो। फिर है मेहरानगढ़ जोधपुर, यहाँ पर है दोस्तों चामुंडा माता मंदिर। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन हो जाएगा ए राइट, पी का तीन, क्यू का वन, are का टू और एस का फोर, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंदिरों और स्थानों के निम्नलिखित जोड़ों में से किस जोड़े का सही मिलान नहीं हुआ है? तो इनमें से बताना है दोस्तों किस जोड़े का सही मिलान नहीं है। ओसिया मंदिर जोधपुर ये सही है, ओसिया मंदिर जोधपुर में स्थित है। सालासर मंदिर चूरू ये भी सही है, सालासर मंदिर चूरू में स्थित है। रणकपूर मंदिर पाली ये भी सही है। तो इसका जो गलत मिलाना है वो है जगदीश मंदिर भीलवाड़ा। दोस्तों जगदीश मंदिर है ये भीलवाड़ा में नहीं स्थित है, ये स्थित है उदयपुर में। कहाँ पर स्थित है? उदयपुर में। इस जगदीश मंदिर का निर्माण हुआ था सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में। किसने करवाया? महाराणा जगत सिंह प्रथम ने। यहाँ पर दोस्तों भगवान विष्णु की काले पत्थर से निर्मित विशाल प्रतिमा है। इसे दोस्तों सपनों से बना मंदिर भी कहते हैं, ये भी ध्यान रखना दोस्तों। जो जगदीश मंदिर है उदयपुर में स्थित है, इसे सपनों से बना मंदिर भी कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको याद रखने हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, मातृकुंडिया मंदिर किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों मातृकुंडिया जो मंदिर है यह स्थित है चित्तौड़गढ़ जिले में, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना, मातृकुंडिया मंदिर चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा विवाह समारोह से संबंधित नहीं है? विवाह समारोह से संबंधित जो प्रथा है नहीं है वो है पानीवाड़ा, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। बडार, कन्यावल और बड़ी पड़ला, इनका संबंध विवाह समारोह से है, लेकिन पानीवाड़ा का संबंध विवाह समारोह से नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आभूषण गर्दन में पहना जाता है परंतु नेकलेस से बड़ा और भारी होता है? तो दोस्तों गर्दन में पहना जाता है लेकिन नेकलेस से बड़ा होता है और भारी होता है, वो है टूसी। टूसी आभूषण है, ये नेकलेस से बड़ा और भारी होता है जो गर्दन में पहना जाता है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, श्रीलाल जोशी जिन्हें 2006 में पद्मश्री पुरस्कार अवार्ड मिला था को किसके लिए जाना जाता है? तो दोस्तों श्रीलाल जोशी जिन्हें मिला था 2006 में पद्मश्री अवार्ड, इन्हें जाना जाता है फड़ चित्रकारी के लिए। किसके लिए? फड़ चित्रकारी के लिए, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोधपुर का प्रसिद्ध बाडला निम्नलिखित में से क्या है? ये बाडला नहीं है दोस्तों, आपको ध्यान रखना है, क्या है? बादला। ये कहाँ का है? जोधपुर का। ये होती है दोस्तों जस्ते से बनी पानी की बोतल। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। बादला क्या है? जस्ते से बनी पानी की बोतल, जो कि जोधपुर की प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस समाज सुधारक ने अपने शिष्यों से उनतीस नियमों का पालन करने हेतु जोर दिया? तो दोस्तों उनतीस नियमों का पालन करने हेतु जोर दिया था जम्बो जी ने, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। दोस्तों इनके अनुयायी है वो बिश्नोई कहलाते हैं, तो यह भी आपको ध्यान रखना है। बिश्नोई बीस प्लस नौ यानी कि उनतीस नियमों का पालन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से मिलाना है। एक तरफ है दोस्तों नृत्य के प्रकार और उनसे संबंधित स्थानों को सूची दो में मिलाना है। तो आपके सामने सूची एक और सूची दो इस प्रकार है। ढोल नृत्य, दोस्तों ढोल नृत्य अगर बात करें ये जालोर का फेमस है। कहाँ का फेमस है? जालोर का। फिर बात करें बम नृत्य, ये फेमस है दोस्तों अलवर और भरतपुर का। और राय नृत्य ये फेमस है डूंगरपुर और बांसवाड़ा का। तो इसका ऑप्शन राइट हो जाएगा बी, पी का दो, क्यू का एक और आर का तीन, यानी कि बी ऑप्शन राइट है। ढोल नृत्य जालोर का फेमस है, बम नृत्य अलवर भरतपुर का और राय नृत्य डूंगरपुर बांसवाड़ा का। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, मृत्यु उत्सव के लिए राजस्थान में निम्नलिखित में से कौन सा एक नाम है? तो दोस्तों मृत्यु उत्सव के लिए राजस्थान में जो नाम है वो है मोसर। क्या नाम है? मोसर, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है, मोसर। अगला क्वेश्चन है, साहित्यिक कार्य सूची वन में दे रखा है और सूची दो में दे रखा है लेखकों के नाम, यानी कि किस लेखक ने कौन सी साहित्यिक रचना की थी, इनका हमें मिलान करना है। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। तो एक तरफ देखते हैं दोस्तों राम रंजाट। राम रंजाट जो साहित्यिक कार्य ये है दोस्तों सूर्यमल मिश्रण का, यानी कि पी का हो जाएगा दो। फिर है दोस्तों लीलटांस, ये जो रचना है दोस्तों ये की थी कन्हैयालाल सेठिया ने। फिर है दोस्तों पग फेरो, इसकी रचना की थी मणि मधुकर ने। ध्यान देना दोस्तों राम रंजाट ये सूर्यमल मिश्र मिश्रण की रचना है। फिर है लिल्टांस, ये कन्हैयालाल सेठिया की रचना है। फिर है पग फेरो, ये है मणि मधुकर की। तो इसका जो राइट हो जाएगा पी का दो, क्यू का तीन और आर का वन, यानी कि डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने। क्वेश्चन है, निम्नलिखित लेखकों में से किसकी कहानी पर आधारित फिल्म पहली का निर्माण अमोल पालेकर द्वारा किया गया है? इन लेखकों में से किसकी कहानी पर फिल्म पहली का निर्माण है दोस्तों अमोल पालेकर द्वारा किया गया है? तो इसका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, विजयदान देथा। दोस्तों विजयदान देथा की कहानी है दुविधा, इसी पर यह पहली फिल्म आधारित है। किस कहानी पर? दुविधा कहानी पर पहली फिल्म का निर्माण किया गया है। किसने किया है? अमोल पालेकर ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के गांव कच्छबाली और मंडावर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों ये गांव प्रसिद्ध है शराबबंदी के लिए, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन है आज का। एक तरफ है दोस्तों व्यक्तियों की सूची, दूसरी तरफ है उनकी उपलब्धियों उपलब्धियां, इनका मिलान करना है और नीचे दिए गए कोड में से सही उत्तर का चयन करना है। तो देखते हैं दोस्तों सूची एक और सूची दो को।
पी है दोस्तों छवि राजावत, ये दोस्तों एमबीए डिग्री धारक सरपंच है। छवि राजा राजावत है, ये एमबीए डिग्री धारक है, सरपंच है। फिर है अवनी लेखरा, ये दोस्तों पैरा शूटिंग पदक विजेता है। क्या है? पैरा शूटिंग पदक विजेता। और अभिषेक मटोरिया ये थे राजस्थान विधानसभा 2018 में श्रेष्ठ विधायक, तो आर का हो जाएगा तीन। तो इसका जो सी ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा, पी का दो, क्यू का वन और आर का तीन, यानी कि सी ऑप्शन राइट है। ध्यान देना दोस्तों, छवि राजावत एमबीए डिग्री धारक है सरपंच, अवनी लेखरा पैरा शूटिंग पदक विजेता, अभिषेक मटोरिया ये राजस्थान विधानसभा 2018 में श्रेष्ठ विधायक। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इंपोर्टेंट साठ क्वेश्चन। कितने क्वेश्चन? साठ क्वेश्चन। और ये हमारा वीडियो नंबर थ्री है। इससे पहले दो वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं, अगर अभी तक आपने वो वाले वीडियो नहीं देखे तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टोटल दोस्तों साठ, साठ और साठ, एक सौ अस्सी क्वेश्चन हो गए हैं जो कि पूर्व की भर्ती परीक्षाओं में पूछेंगे। इसके बाद एक और वीडियो अपलोड किया जाएगा जिसमें साठ क्वेश्चन होंगे, फिर अपन राजस्थान पुलिस के मॉडल पेपर स्टार्ट कर देंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और पास में बेल आइकन है उसे जरूर प्रेस कर देना ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।